आज हम बनाएंगे ब्रेड से एकदम नया और टेस्टी नाश्ता। रेसिपी बहुत ही आसान सी है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, तो आप लोग इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। Welcome back to my channel. तो फिर चलिए शुरू करते हैं ब्रेड से एक और नया और मज़ेदार सा नाश्ता। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए हमें ब्रेड चाहिए। तो यहाँ पे हमने सिर्फ चार पीस ब्रेड लिया है। ये एकदम ताज़े और सॉफ्ट ब्रेड है। आप चाहे तो एक दिन पुरानी वाली ब्रेड से भी इस नाश्ते को बनाकर तैयार कर सकते हैं, लेकिन जैसा कि हम लोग जानते हैं कि ताज़ी चीज़ हमारे हेल्थ के लिए अच्छी होती है। तो यहाँ पे हम सिर्फ चार पीस ब्रेड से नाश्ता बनाकर तैयार कर रहे हैं। आप अपनी क्वांटिटी आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। और इस नाश्ते में हम एक कच्चे आलू का इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पे हमने एक कच्चे आलू ले लिया है और इसके हम छिलके निकालेंगे। तो अभी अभी ये नए आलू आए हैं मार्केट में, हमने वही नए वाले आलू ले लिया है और उसके हमने छिलके निकाल लिया है। अभी इसे हम अच्छे से धो लेंगे और उसके बाद यहाँ पे हम ग्रेटर का इस्तेमाल करते हुए इसे हम ग्रेट कर लेंगे। तो यहाँ पे हम ग्रेटर का जो बारीक वाला भाग होता है उसी का इस्तेमाल कर लेंगे और आलू को हम ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे। तो इस तरह से आलू को ग्रेट करके हम जब नाश्ते को बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार होता है। तो आप लोग इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। तो लीजिए, हमने इस तरह से ग्रेटर से आलू को ग्रेट कर लिया है। अभी हम इसे एक बाउल में डालकर इसे हम अच्छे से वॉश करेंगे। तो चलिए एक हम बाउल ले लेते हैं और इसमें हम ग्रेट किए गए आलू को इसमें डाल देंगे। जैसा कि आप जानते होंगे आलू में बहुत सारे स्टार्च होते हैं, तो उसे हम अच्छी तरह से धो के निकाल लेंगे। बाउल में ग्रेट किए हुए आलू को हम डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पे हम इसमें पानी डालेंगे। पानी डालकर हम आलू के सारे स्टार्च निकालेंगे। तो ये वाले प्रोसेस हम दो से तीन बार कर लेंगे तो अच्छी तरह से आलू से जो स्टार्च होते हैं वो अच्छी तरह से निकल जाएंगे। पानी में से हम फिर से इसे आलू को निकाल कर एक प्लेट में रख लेंगे। तो फ्रेंड्स, आप ये वाला स्टेप बिल्कुल भी स्किप ना करें। आप आलू की अच्छी तरह से स्टार्च निकाल कर नाश्ते को तैयार करेंगे तो बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस नाश्ता बनकर तैयार होता है। आलू की जो स्मेल होती है वो स्टार्च से निकल जाती है। तो इस तरह से हम दो से तीन बार पानी आलू में डालकर अच्छी तरह से आलू के स्टार्च निकाल लेंगे।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे आलू के सारे स्टार्च निकाल दिए हैं और आलू का कलर भी चेंज हो गया, एकदम वाइट कलर का हो गया है। तो चलिए अब हम नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। अभी यहाँ पे हमने जो चार पीस ब्रेड लिया था उसे हम छोटे-छोटे भाग में कर लेंगे, यानी हमें इसे रफली तोड़ करके रख लेना है। तो बस छोटे-छोटे टुकड़ों में हम हाथ से इसे तोड़ लेंगे। आप चाहे तो इसे ग्राइंडिंग जार में डालकर पीस कर पाउडर भी बना सकते हैं, लेकिन उसकी कोई ज़रूरत नहीं होगी। ऐसे ही इस नाश्ते में हम इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो इस तरह से हम एक-एक ब्रेड ले लेते हैं और इसके हम छोटे-छोटे भाग कर लेंगे। इस तरह से हम छोटे-छोटे भाग कर लेंगे तो नाश्ते बनाने में बहुत ही आसानी होगी। Then यहाँ पे हम एक पैन डाल देंगे गैस पे, पैन को गर्म कर लेंगे। पैन जब गर्म हो जाए तो यहाँ पे हम डालेंगे एक बड़े चम्मच मस्टर्ड ऑयल। आप अपने पसंद के अनुसार कोई सा भी ऑयल का यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। हमने यहाँ पे एक बड़े चम्मच मस्टर्ड ऑयल डाला है। अभी यहाँ पे हम हाफ टी स्पून के करीब साबुत ज़ीरा इसमें डाल रहे हैं। तो ज़्यादा हमें जीरा नहीं डालना है, बस हाफ टी स्पून के करीब ज़ीरा डालें। उसके बाद ज़ीरा को हल्का सा चटकने देंगे। जीरा का कलर चेंज हो जाने के बाद यहाँ पे हम इसमें डाल देंगे ग्रेट किए हुए आलू। और हमने जो अभी-अभी आलू को ग्रेट करके अच्छी तरह से वॉश कर लिया था उसी आलू को इस पैन में हम डाल देंगे। तो फ्रेंड्स, आलू डालते समय हम गैस का फ्लेम मीडियम कर लेंगे और आलू डालने के बाद यहाँ पे हम एक स्पैचुला ले लेंगे और उसे हम कंटिन्यूस चलाएंगे। कंटिन्यूस चलाते हुए हम इसे हल्का सा सॉफ्ट होने तक पकाना है। ज़्यादा नहीं इसे कुक करना है और नहीं इसका कलर चेंज करना है। बस इसमें से आलू के में से जो पानी होती है वो सूखने तक हमें इसे पका लेना है। लगभग एक मिनट तक हम मीडियम फ्लेम पे आलू को इस तरह से लगातार चलाते हुए पकाएंगे। तो लगभग एक मिनट हो गया है और आलू में से जो पानी है वो भी सूख चुके हैं। अभी यहाँ पे हम थोड़े से कटी हुई बारीक कटी हुई प्याज इसमें डालेंगे। ज़्यादा प्याज नहीं डालना है, आप छोटे प्याज को आधा काट कर उसे बारीक काट कर इसमें डालें। अभी यहाँ पे हम तीन से चार हरी मिर्च को भी बारीक काट कर इसमें डाल देंगे। इस वक्त हमें गैस का फ्लेम लो कर लेना है। हमने यहाँ पे थोड़े से शिमला मिर्च को भी बारीक करके इसमें डाला है। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पे चाहे तो अपने पसंद के वेजिटेबल्स इसमें ऐड कर सकते हैं, जैसे गाजर, गोभी, पत्ता गोभी, ये सब ऐड कर सकते हैं। आप अपने चॉइस के अनुसार यहाँ पे सब्जियाँ ऐड कर सकते हैं। अभी यहाँ पे हम गैस का फ्लेम मीडियम कर लेंगे। उसके बाद कंटिन्यूस चलाते हुए वेजिटेबल्स को हल्का सॉफ्ट होने तक हमें पकाना है। कलर इसकी चेंज बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए और सब्जियाँ जलनी भी नहीं चाहिए। तो लगभग सब्जियाँ डालने के बाद भी हम एक मिनट तक मीडियम फ्लेम पे कंटिन्यूस चलाते हुए सब्जियाँ को हल्का सॉफ्ट होने तक हमें पकाना है।
I hope आप लोगों को रेसिपी पसंद आ रही होगी और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें जिससे हमारी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आए। और साथ में लाइक शेयर कमेंट्स करना बिल्कुल भी ना भूलें। और रेसिपी पसंद आए तो अपने दोस्तों में भी ज़रूर शेयर करें। और रेसिपी ट्राई करने के बाद अगर अच्छी लगे तो कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताएं, और नहीं भी पसंद आए तो भी आप कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे वेजिटेबल्स हल्का सॉफ्ट हो चुका है। अभी यहाँ पे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे। उसके बाद यहाँ पे हम हाफ टी स्पून के करीब चिली फ्लेक्स डाल रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे हम हाफ टी स्पून के करीब ओरेगिनो डालेंगे। तो ओरेगिनो अगर आपके पास अवेलेबल हो तो डाल दें, या फिर आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो ज़्यादा नहीं डालना है, बस हाफ टी स्पून के करीब यहाँ पे ओरेगिनो डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पे हम आधा कप पानी ले लेंगे, यानी कि यहाँ पे ज़्यादा पानी नहीं अभी इस्तेमाल करना है। आधे कप पानी को हम इसमें डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पे हमें गैस का फ्लेम मीडियम ही रखना है। स्पैचुला से हम सारे मसाले को आलू में मिक्स कर लेंगे और आलू को भी ज़्यादा नहीं पकाना है। अस्सी परसेंट कुक होने तक हमें आलू को पका लेना है मीडियम फ्लेम पे, यानी कि जब तक आलू पानी को अपने अंदर एब्जॉर्ब ना कर ले तब तक हमें इस तरह से आलू को पका लेना है। और बीच-बीच में हम स्पैचुला से इसे हम चलाते रहेंगे। तो लगभग एक मिनट के बाद यहाँ पर आलू पानी को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लिया है। और यहाँ पे अभी यहाँ पे हम हाफ टी स्पून के करीब चाट मसाला इसमें मिला लेंगे। और आलू जो है वो भी अस्सी परसेंट कुक हो चुका है, यानी कि सॉफ्ट हो गया है। तो चलिए हम थोड़े से आलू इसमें चेक कर लेते हैं। ये देखिए कट रहा है स्पैचुला से, आपको हम सामने से दिखा देते हैं कि आलू किस तरह से गले होने चाहिए। देखिए इस तरह से आलू कुक होना चाहिए, एकदम से गले नहीं होने चाहिए, बस अस्सी परसेंट ही आलू को पकाना है। तो चलिए यहाँ पे आलू भी पक गया है। अभी यहाँ पे हम एक कप इसमें पानी डालेंगे। तो यहाँ पे हम बस एक कप ही पानी ले लेंगे और इसमें एक कप पानी डाल देंगे। पानी डालने के बाद यहाँ पे हमने जो ब्रेड को छोटे-छोटे भागों में बांट कर रखा था उसी ब्रेड को हम इसमें डाल देंगे। और गैस का फ्लेम यहाँ पे हम एकदम धीमी कर लेंगे, यानी कि लो फ्लेम रखना है। और ब्रेड को डालने के बाद यहाँ पे हम स्पैचुला से ब्रेड को आलू और पानी में अच्छी तरह से मिलाएंगे। तो ये वाली प्रोसेस तब तक करना है जब तक कि ब्रेड पानी में अच्छी तरह से मिक्स ना हो जाए, यानी धीरे-धीरे ये जो पानी है ब्रेड में बिल्कुल मिल जाएगी और बिल्कुल डो में बदल जाएगा। जिस तरह से आटे के जो डो होते हैं ना, बस उसी तरह से ये बदल जाएगा। तो ध्यान रहे यहाँ पे हमें गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखना है। स्पैचुला से कंटिन्यूस इसे हम पानी में मिलाते रहेंगे और इस तरह से मिक्स करते रहेंगे। धीरे धीरे देखिएगा कि ये जो ब्रेड है बिल्कुल मेल्ट हो जाएगा पानी में, बिल्कुल भी नहीं लगेगा कि हमने यहाँ पे ब्रेड के टुकड़े इसमें डाला था। तो यहाँ पे आप समूचा ब्रेड भी पानी में डालेंगे तो स्पैचुला से आप यहाँ पे मिला सकते हैं। जब ब्रेड अच्छी तरह से पानी में मिल जाए उसके बाद यहाँ पे हम गैस का फ्लेम हाई कर लेंगे। हाई फ्लेम करने के बाद इसे हमें तब तक पकाना है जब तक कि जो पानी है ब्रेड अच्छी तरह से इसमें मिक्स ना हो जाए, यानी कि धीरे धीरे ये जो ब्रेड है पानी को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेगा और बिल्कुल आटे के डो में बदल जाएगा। तो फ्रेंड्स ये वाली प्रोसेस करने में लगभग फाइव मिनट लग जाते हैं, तो आप लोग बिल्कुल जल्दबाजी ना करें, थोड़ा पेशेंस रखते हुए इस वाले प्रोसेस को करें। तो ये देखिए जैसा कि हमने यहाँ पे हाई फ्लेम रखते हुए कंटिन्यूस ब्रेड को पानी में मिक्स करते हुए ये देखिए हमने इस तरह से डो बनाकर तैयार कर लिया है। और इसे हम थोड़ा सा और अभी ए, पकाएंगे, जो भी इसमें एक्स्ट्रा पानी हो अच्छी तरह से सूख जाए, और बिल्कुल हाई फ्लेम पे हमें इस प्रोसेस को करना है। तो ये देखिए कितना अच्छा बिल्कुल आटे वाले फॉर्म में बन गया है, यानी बिल्कुल डो में बदल चुका है और धीरे धीरे ये कढ़ाई को भी छोड़ने लगा है। ये देखिए जब ये तैयार हो जाएंगे ना तो ये कढ़ाई को बिल्कुल छोड़ देंगे। अभी यहाँ पे हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और गैस का फ्लेम बंद करने के बाद यहाँ पे हम बारीक कटी हुई हरी धनिया पत्ती इसमें मिलाएंगे। तो हरी धनिया पत्ती जब आप इसमें मिलाएं ना तो गैस का फ्लेम बंद कर दें, वरना ये जो धनिया पत्ती है वो कुक हो जाएंगे और बिल्कुल भी इसका फ्लेवर अच्छा नहीं आता है। तो धनिया पत्ती जब भी आप किसी भी चीज़ में मिक्स करें ना तो आप गैस का फ्लेम बंद करने के बाद ही इसका इस्तेमाल कर लें। उसके बाद स्पैचुला से हम धनिया पत्ती को डो में अच्छी तरह से मिला लेंगे, जिससे कि एक बराबर सा फ्लेवर आए नाश्ते में, यानी धनिया पत्ती का जो फ्लेवर है वो नाश्ते में एक बराबर सा आए। तो हमें अच्छी तरह से धनिया पत्ते को डो में अच्छी तरह से मिला लेना है। तो चलिए अभी हम इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले इसे हम सेट कर लेंगे। तो हमने यहाँ पे एक प्लेट ले लिया है। अभी हम इसके ऊपर हल्का हल्का ऑयल लगा लेते हैं। यहाँ पे हमने रिफाइंड ऑयल हल्का हल्का सा इसमें प्लेट में लगा लिया है, जिससे कि नाश्ता जो है प्लेट में ना चिपके। अभी यहाँ पे हम तैयार किए गए ब्रेड के डो को इसमें हम डाल देंगे। उसके बाद इसे हम अच्छी तरह से सेट कर लेंगे। तो यहाँ पे हम इस नाश्ते को स्क्वायर शेप में काटा है, यानी रेक्टेंगल में इसमें हमने नाश्ते को शेप दिया है, इसीलिए यहाँ पे हम स्क्वायर शेप में इस डो को हम इस तरह से सेट करेंगे। तो ये देखिए अपने हाथों में हल्का सा ऑयल लगा लें। उसके बाद यहाँ पे हम इसे हल्का हल्का प्रेस करेंगे। आप चाहे तो स्पैचुला का भी इस्तेमाल करते हुए इस नाश्ते को सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम स्क्वायर शेप में नाश्ता बनाकर तैयार करने वाले हैं, इसीलिए यहाँ पे हम नाश्ते को प्लेट में स्क्वायर शेप में ही सेट कर रहे हैं। अभी यहाँ पे हम स्पैचुला से हल्का सा दबा कर फैला लिया है। यहाँ पे हम हाथों से चारों तरफ स्क्वायर शेप दे देंगे। और यहाँ पे ये जो डो है बहुत ही गर्म है, नहीं तो हाथ से भी ये बनकर तैयार हो सकता है। तो गर्म की वजह से यहाँ पे हम बेलन का इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पे हम जो रोटी बेल बनाते हैं, जो बेलन इस्तेमाल करते हैं, वही बेलन ले लेंगे और हल्की हाथों से हल्का हल्का इसे हम बेल लेंगे। तो ज़्यादा पतला नहीं बेलना है और ना ही ज़्यादा मोटा। इसकी जो मोटाई है लगभग मीडियम होनी चाहिए, ना तो ज़्यादा पतली होनी चाहिए और ना ही ज़्यादा मोटी होनी चाहिए। तो ये देखिए हमने बेलन से बेल कर इसे फैला लिया है। चारों तरफ से हम इसे स्क्वायर शेप में सेट कर देते हैं हाथों का इस्तेमाल करते हुए। इससे क्या होगा कि इस तरह से जब हम स्क्वायर शेप में इसे सेट करेंगे ना, तो जब नाश्ते को हम शेप देने जाएंगे तो ज़्यादा हमें मेहनत नहीं करनी पड़ेगी और बहुत ही आसानी से नाश्ते को हम पीस में बांट सकते हैं। तो ये देखिए अच्छी तरह से हमने इसे सेट कर लिया है। अभी इसे हम रेस्ट पे डालेंगे ठंडा होने के लिए। जब इसे हम लगभग फाइव मिनट के लिए रेस्ट पे डाल देंगे तो ये बिल्कुल सेट हो जाएगा और एकदम जम जाएगा और हमें इस नाश्ते को बनाने में आसानी होगी। तो उसे हम रेस्ट पे डाल देते हैं। इसी बीच हम नेक्स्ट प्रोसेस कर लेंगे। तो यहाँ पे अभी हमने एक बाउल ले लिया है, मिक्सिंग बाउल। इसमें हम डाल रहे हैं हाफ कप मैदा हमने यहाँ पे लिया है। आप चाहे तो मैदे की जगह गेहूं का आटा भी ले सकते हैं। उसमें हमने हाफ टी स्पून के करीब ऑरिगेनो डाला है। उसके बाद हाफ टी स्पून के करीब यहाँ पे हम चिली फ्लेक्स डाल देंगे। आप चाहे तो ये दोनों स्किप कर सकते हैं, अगर आपके पास अवेलेबल हो तो डालें या फिर स्किप कर लें। टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पे नमक डालें। हमने यहाँ पे हाफ टी स्पून के करीब नमक डाला है। उसके बाद यहाँ पे हम थोड़े थोड़े पानी डालकर इसका हम स्लरी तैयार करेंगे। तो एक बार में पानी आप ज़्यादा ना डाल दें, जिससे कि ये एकदम सा पतला ही हो जाए। तो हम थोड़े थोड़े पानी डालकर इसका पतला सा स्लरी तैयार करेंगे। तो बिल्कुल भी पतला नहीं बनाना है, इसकी जो कंसिस्टेंसी है मीडियम होनी चाहिए। स्लरी की कंसिस्टेंसी मीडियम होनी चाहिए। यहाँ पे हम हैंड बीटर ले लेते हैं। इससे क्या होगा कि बहुत ही आसानी से ये घोल हम बनाकर तैयार कर सकते हैं। इस तरह से हैंड बीटर का आप इस्तेमाल करेंगे ना तो स्लरी में बिल्कुल भी लम्स नहीं रहेंगे, बहुत ही आसानी से ये घोल तैयार हो जाएगा।
तो हमने यहाँ पे इसमें थोड़े-थोड़े पानी डालकर इसका स्लरी तैयार कर लिया है। इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं है। इसे हम दिखा देते हैं कि इसकी कंसिस्टेंसी किस तरह से होनी चाहिए। तो ये देखिए, इसी तरह इस स्लरी का कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, ना तो ज़्यादा थिक और ना ही ज़्यादा पतली। तो चलिए इसे हम साइड में डाल देते हैं। अभी यहाँ पे हमने एक प्लेट में ब्रेड क्रम्स ले लिया है। ये स्टोर किए गए ब्रेड क्रम्स है। मैं यहाँ ब्रेड क्रम्स को बनाकर फ्रीज़ में स्टोर करके रखती हूँ। आप चाहे तो आप भी ब्रेड को फ्रीज में स्टोर करके रख सकते हैं, या फिर आप ताज़े भी बना सकते हैं। ब्रेड को ग्राइंडिंग जार में डालकर उसे पीसकर ब्रेड क्रम्स आप बना सकते हैं। तो चलिए फाइव मिनट हो चुका है और ये नाश्ता भी अच्छी तरह से सेट हो गया है। यहाँ पे हम एक नाइफ़ ले लेते हैं और इसे हम शेप दे देते हैं। तो यहाँ पे हम इस तरह से किनारे वाले भाग को काट के हटा देंगे और ये किनारे वाले भाग को हम बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करेंगे। दोबारे से हम इसे सेट करके इस नाश्ते को भी तैयार कर लेंगे। तो इस तरह से चारों तरफ से हम किनारे सबसे पहले हटा देते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप अपने चॉइस के हिसाब से इस नाश्ते को शेप दे सकते हैं, या तो आप इसे छोटे-छोटे पीस में बना लें या फिर आप इसे लंबे शेप में बना लें। तो हमने यहाँ पे इसे बस दो भाग में ही बांटा है और लंबे शेप में यानी स्क्वायर शेप में हम यहाँ पे इस नाश्ते को बनाकर तैयार कर रहे हैं। ये देखिए बिल्कुल आसानी से ये प्लेट में से निकल जाएगी। ये देखिए बिल्कुल भी नहीं ये प्लेट में चिपकेगा, क्योंकि यहाँ पे हमने प्लेट में हल्का सा ऑयल लगा दिया था। और ये देखिए कितनी आसानी से ये बिल्कुल प्लेट से निकल गया है और कितना परफेक्ट ये हमारा नाश्ता सेट हो गया है और एकदम आसान तरीके से ये कट भी गया है और आसानी से प्लेट में से निकल भी रहा है। तो देखिए कितनी आसानी से सारे नाश्ते प्लेट में से निकल रहे हैं। तो चलिए इस नाश्ते को हम फ्राई कर लेते हैं। यहाँ पे हमने गैस पे फ्राई पैन को डाल दिया है। गर्म होने के बाद यहाँ पे हम इसमें ऑयल डाल देंगे। तो यहाँ पे आप ऑयल अपने पसंद का इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे हमने रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल किया है। अभी यहाँ पे हम लगभग दो सौ ग्राम के करीब रिफाइंड ऑयल पैन में डाला है। गैस का फ्लेम मीडियम रखनी है और जब ऑयल में से हल्का हल्का सा बबल्स आने लगे तो आप समझ जाए कि ऑयल गर्म हो चुका है। तो चलिए हल्का हल्का बबल्स आने लगा था। अभी यहाँ पे हम तैयार किए गए नाश्ते को हमने जो स्लरी बनाया था उसमें हम डालकर इसे डीप कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे हम ब्रेड क्रम्ब से अच्छी तरह से इसके ऊपर लेयर चढ़ा देंगे, यानी इसे अच्छी तरह से कोट कर लेंगे। इससे क्या होगा कि हमारा जो नाश्ता है एकदम क्रिस्पी बनकर तैयार होगा। अच्छी तरह से ब्रेड क्रम्स लगाने के बाद यहाँ पे हम ऑयल में रख देंगे।
तो यहाँ पे ध्यान रहे कि हमें गैस का फ्लेम मीडियम रखनी है। ये देखिए दोबारा से एक और मैं आपको दिखा देती हूँ। स्लरी में डालने के बाद ब्रेड क्रम्स में इसे अच्छी तरह से कोट कर लेंगे। कोट करने के बाद हम इसे ऑयल में डालेंगे। तो सारे नाश्ते को इसी तरह हमें बनाकर ऑयल में डालना है। तो जितने आपके कढ़ाई में एडजस्ट हो उतने ही आप नाश्ते को एक बार में डालें। आप चाहे तो यहाँ पे हाथ की जगह स्पून का भी इस्तेमाल कर सकते हैं इस नाश्ते को तैयार करने में। तो यहाँ पे हम वही प्रोसेस कर रहे हैं। स्पून से हमने स्लरी में डाला था, निकाल कर ब्रेड क्रम्स लगाते हुए अच्छी तरह से ब्रेड क्रम्स को कोट करते हुए उसके बाद इसे हम ऑयल में डाल देंगे। तो ध्यान रहे हमें अच्छी तरह से ब्रेड क्रम्स इसमें लगाना है, एक जगह भी खाली नहीं होनी चाहिए, नहीं तो नाश्ता कुरकुरा बनकर नहीं तैयार होगा। तो चारों तरफ से हम ब्रेड क्रम्स को लपेटते हुए नाश्ते को हम ऑयल में डाल देंगे और उसके बाद डालने के बाद हम गैस का फ्लेम हाई कर लेंगे और जब नीचे के पार्ट अच्छी तरह से क्रिस्पी हो जाए उसे हम पलट देंगे। तो यहाँ पे हम इस नाश्ते को बनाने के लिए गैस का फ्लेम मीडियम से हाई का इस्तेमाल करेंगे। मीडियम से हाई गैस का फ्लेम रखते हुए इस नाश्ते को क्रिस्पी होने तक हमें डीप फ्राई करना है, यानी कि इसका कलर चेंज होने तक हमें इसे फ्राई करना है, यानी गोल्डन ब्राउन होने तक हम इस नाश्ते को फ्राई करेंगे। तो ये देखिए हल्का हल्का इसका कलर भी चेंज होने लगा है और जैसे जैसे हम पहले वाले नाश्ते को ऑयल में डाला था उसे हम पलट देंगे और जब बाद में जो हम जिस नाश्ते को डाला था उसे क्रिस्पी होने के बाद ही हम उसे अलट पलट करेंगे। तो पहले जो हम ऑयल में डाला था वो नाश्ता थोड़ा पहले क्रिस्पी हो जाता है, इसे हम पहले इसे पलट देंगे और बाद वाले नाश्ते को थोड़ी देर बाद ही हम अलट पलट करेंगे। तुरंत ही आप इसे पलटेंगे तो नाश्ता बिगड़ सकता है। तो यहाँ पे हमें ध्यान रखना है कि बहुत ही केयरफुली नाश्ते को अलट पलट करते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक इस नाश्ते को क्रिस्पी होने तक हमें फ्राई करना है। तो गैस का फ्लेम लो यहाँ पे ना करें, नहीं तो आपके नाश्ता टूट सकते हैं। मीडियम से हाई फ्लेम रखते हुए इस नाश्ते का कलर चेंज होने तक हमें इसे पका लेना है। I hope आप लोगों को रेसिपी पसंद आई होगी और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें जिससे हमारी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आए। साथ में लाइक शेयर कमेंट्स करना बिल्कुल भी ना भूलें। रेसिपी पसंद आए तो अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में प्लीज़ शेयर करें। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम बीच-बीच में नाश्ते का जगह चेंज करते रहेंगे और इसे क्रिस्पी होने तक हम इसे फ्राई करेंगे। इससे क्या होगा, इसका जो हम जगह चेंज करेंगे तो नाश्ते का कलर एक बराबर सा आएगा। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हो कि नाश्ते का कलर चेंज हो चुका है, यानी गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो अभी हम इसे ऑयल से निकाल लेते हैं। यहाँ पे हम एक ऑयल स्ट्रेनर ले लेंगे, उसके बाद एक एक नाश्ते को हम इसमें ऑयल स्ट्रेनर में निकाल कर रखेंगे।
तो ध्यान से आप नाश्ते को निकालें वरना ये टूट सकते हैं। तो ये देखिए, तो ऑयल स्ट्रेनर में हम बहुत ही केयरफुली नाश्ते को निकाल कर रखेंगे। उसके बाद ऑयल स्ट्रेनर को कढ़ाई पर हम थोड़ी देर होल्ड करेंगे, जिससे कि इसमें जो भी एक्स्ट्रा ऑयल होगा वो अच्छी तरह से निकल जाएगा। तो थोड़ी देर होल्ड करते हुए हम इस नाश्ते में से एक्स्ट्रा ऑयल निकाल लेंगे। उसके बाद एक प्लेट यहाँ पे हम ले लेते हैं और नाश्ते को इस प्लेट में हम निकाल लेंगे। ये देखिए, एकदम क्रंची और टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। तो चलिए अब हम यहाँ पे बाकी के बचे हुए नाश्ते को भी हम उसी तरह सेम प्रोसेस करते हुए ऑयल में डाल देते हैं। जो किनारे में से जो नाश्ते किनारे वाले भाग जो बचे थे उसी को हमने फिर से शेप दे दिया है। उसके बाद जिस तरह से हमने पहले नाश्ते को ऑयल में डाला था उसी तरह हम स्लरी में डालने के बाद ब्रेड क्रम से अच्छी तरह से कोट करने के बाद हम ऑयल में उसे डाल देंगे। और थोड़े से ये जो भाग है नाश्ते का बच गया था तो इसे यहाँ पे हम गोल शेप दे दे देते हैं। कोई सा भी शेप में आप इस नाश्ते को बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पे थोड़े से डो बच गए थे तो यहाँ पे हमने इसे गोल शेप दे दिया है। ये देखिए, इस तरह से भी अगर आप नाश्ता बनाकर तैयार करेंगे तो ये वाली भी डिज़ाइन बहुत ही अच्छी लगती है। टिक्की शेप वाली डिज़ाइन है। इस तरह से भी आप इस नाश्ते का शेप दे सकते हैं। तो चलिए इसे भी हम ब्रेड से कोट करने के बाद ऑयल में डाल देंगे और गैस का फ्लेम मीडियम से हाई रखते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक हम इस नाश्ते को डीप फ्राई कर लेंगे। तो जब नीचे का पार्ट अच्छी तरह से क्रिस्पी हो जाए तो उसके बाद यहाँ पे हम इसे पलट देंगे। तो गैस का फ्लेम मीडियम से हाई रखते हुए अलट पलट करते हुए बाकी के नाश्ते को भी हम उसी तरह बनाकर तैयार करेंगे। तो ये देखिए, बचे हुए नाश्ते भी फ्राई अच्छी तरह से हो गया है। यहाँ पे हम ऑयल स्ट्रेनर ले लेते हैं और ऑयल में से नाश्ते को निकाल कर ऑयल स्ट्रेनर में हम निकाल लेंगे। उसके बाद थोड़ी देर हम कढ़ाई पर होल्ड करते हुए इसमें से जो भी एक्स्ट्रा ऑयल है उसे निकालने के बाद हम एक प्लेट में इस नाश्ते को निकाल लेते हैं। तो ये देखिए, सारे नाश्ते का एक सा कलर बनकर तैयार हुआ है। तो ये लीजिए, हमारा एकदम टेस्टी, क्रिस्पी और डिलीशियस ब्रेड से बना नाश्ता बनकर तैयार है। एकदम क्रंची बनकर तैयार हुआ है, एकदम क्रिस्पी। तो फ्रेंड्स, आप लोग ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई करिए, आपके बच्चों को ज़रूर पसंद आएगी। अभी यहाँ पे इस नाश्ते के साथ हमने हरी धनिया पत्ती की चटनी के साथ सर्व किया है। तो आप भी अगर हरी धनिया पत्ती की चटनी के साथ इस नाश्ते को सर्व करेंगे तो बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस लगता है। तो यहाँ पे हमने थोड़े से हरी धनिया पत्ती ले लिया है और तीन पीस हमने लहसुन की कलियाँ के छिलके निकाल कर ले लिया है और तीन पीस यहाँ पे हमने हरी मिर्च भी लिया है। तो हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा रख सकते हैं। वैसे अगर आप चटनी हल्का तीखा बनाकर तैयार करेंगे तो बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है।
अब यहाँ पे हम ग्राइंडिंग जार, छोटे ग्राइंडिंग जार का इस्तेमाल करेंगे चटनी बनाने के लिए। धनिया पत्ती उसमें डालने के बाद यहाँ पे हम छिले हुए लहसुन की कलियाँ भी इसमें डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पे हमने जो हरी मिर्च लिया है उसे हम छोटे-छोटे भाग में काट कर इसमें हम डाल देते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप हरी मिर्च की क्वांटिटी थोड़ा ज़्यादा रखें, चटनी बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है। उसके बाद यहाँ पे हम नमक डालेंगे हाफ टी स्पून के करीब। तो नमक भी आप यहाँ पे थोड़ा सा सब्जी वगैरह से थोड़ा सा चटनी में नमक का इस्तेमाल ज़्यादा करें, इससे फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है। अभी यहाँ पे हम वन टीस्पून के करीब ही पानी डालेंगे, ज़्यादा पानी नहीं डालना है। ढक्कन लगाकर इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। तो हमने यहाँ पे ग्राइंड कर लिया है। तो ये देखिए चटनी हमारा पीसकर तैयार है। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट है, जैसा कि आप देख रहे होंगे। चटनी की जो कंसिस्टेंसी है बिल्कुल परफेक्ट है, बिल्कुल भी पतली नहीं हुई है, जैसा हमें चाहिए वैसी ही चटनी पीसकर तैयार है। इसे हम एक बाउल में निकाल लेते हैं जिसमें हम चटनी सर्व करते हैं, उसे हम निकाल लेंगे। और ये जो यहाँ पे आप नमक और हरी मिर्च थोड़ा सा ज़्यादा चटनी में इस्तेमाल करेंगे ना तो बहुत ही टेस्टी चटनी बनकर तैयार होता है धनिया पत्ती की चटनी। तो अभी तो ठंडे की मौसम भी आ रही है, तो इस मौसम में धनिया पत्ती की चटनी बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है। इसका फ्लेवर बढ़ाने के लिए हम यहाँ पे दो से तीन बूंद मस्टर्ड ऑयल इसमें हम मिलाएंगे। तो आप धनिया पत्ती की चटनी में मस्टर्ड ऑयल ज़रूर मिलाएं, बहुत ही टेस्ट अच्छा आता है मस्टर्ड ऑयल धनिया पत्ती की चटनी में मिलाने के लिए। और ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है, इसका कलर कितना अच्छा है और इसमें से जो खुशबू आ रही है हम क्या बताएं। तो चलिए अब हम एक प्लेट ले लेते हैं और तैयार किए गए नाश्ते को हम प्लेट में निकालेंगे। उसके बाद हम इसे धनिया पत्ती की चटनी के साथ सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स आप अपने नाश्ते को अपने चॉइस के हिसाब से भी सर्व कर सकते हैं। किस तरह से आप इसे इसका प्लेट तैयार कर सकते हैं वो आपकी चॉइस पे डिपेंड करता है। अभी यहाँ पे हमने इस तरह से नाश्ते को रखा है प्लेट में। उसके बाद थोड़े से हम धनिया पत्ती की चटनी इस तरह से पहले इस तरह से रख लेंगे। उसके बाद स्पून से इस तरह से ये देखिए इस तरह से घुमाते हुए हम इसका डिज़ाइन बना लेंगे। तो ये बहुत ही सिंपल डिज़ाइन है चटनी की, बहुत ही अच्छा लगता है देखने में। तो आप इस तरह से भी प्लेट बनाकर तैयार कर सकते हैं। इस तरह से जब आप मेहमानों के सामने सर्व करेंगे तो बहुत ही अच्छा लगता है। ये देखिए हमने यहाँ पे इसे तोड़ के भी दिखाया है कि अंदर से ये बिल्कुल अच्छी तरह से कुक हुआ है, यानी कि बिल्कुल परफेक्ट, ऊपर से क्रंची और अंदर से सॉफ्ट ये नाश्ता बनकर तैयार होता है। तो आप लोग ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई करें। आप चाहे तो बच्चों को लंच बॉक्स या फिर शाम के टाइम चाय के नाश्ते या फिर आप इसे सुबह के नाश्ते में भी बनाकर खा सकते हैं।
I hope आप लोगों को रेसिपी पसंद आई होगी। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाएं, साथ में बेल आइकन प्रेस करें जिससे हमारी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास आए। लाइक शेयर कमेंट्स करना बिल्कुल भी ना भूलें। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में भी शेयर करें। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।